नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज जिस एक बैंकिंग स्टॉक की मैं आपके सामने चर्चा करने वाला हूँ, उसके ऊपर जब मैं वीडियो बना रहा था, मुझे कुछ ऐसी चीज़ें याद आ रही थी कि जब ये स्टॉक एक फ्री फॉल में था, इसने निवेशकों का इतना ज़्यादा नुकसान किया है। ये आप कह सकते हैं एक प्राइम एग्जाम्पल है कि अगर आपकी मैनेजमेंट जो है, यानी मैं जब आपकी कहता हूँ, आप जिस कंपनी में निवेश किए हैं, जिस कंपनी को आप ट्रैप करते हैं, ट्रैक करते हैं, अगर उसकी मैनेजमेंट मिसलीडिंग हो, अगर उसकी मैनेजमेंट एक आप कह सकते हैं अगर कुछ गलत काम करने पे आ जाए, तो एक बहुत ही प्यारे, बहुत ही शानदार इंस्टीट्यूट को किस तरह तबाह कर सकती है, उसका जीता जागता एग्जाम्पल येस बैंक है। बट रात गई बात गई वाला हाल तो ठीक है दोस्तों, लेकिन निवेशकों ने बहुत बहुत पैसे गंवाए। लेकिन पिछले एक साल में जिस तरह से इस बैंक ने एक पूरा ट्रांसमिटिव जर्नी अपनी पूरी की है, वो अपने आप में देखने लायक रही है। तो यस बैंक में यहाँ से वे फॉरवर्ड क्या है, कौन से वो पॉइंट्स हैं जो आपकी नज़र में होने चाहिए, और एक समय में स्टॉक ने तीस रुपए के भी ऊपर शेयर को टच किया था और उसके बाद से निवेशकों के मन में ये सवाल था कि क्या यहाँ से पचास साठ रुपए भी जा सकता है। तो ऐसे तमाम सवालों के जवाब, कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ों के भी, भी चर्चा करेंगे। ये कोई बहुत ही डीप एनालिसिस टाइप की वीडियो नहीं होने वाली, एक आप कह सकते हैं पॉइंट टू पॉइंट तो होगी, और जो डेटा पॉइंट्स है मैं कहाँ से आपसे उठाया हूँ ये भी आपको बताऊंगा। लेकिन हाँ, कुछ चीज़ों के ऊपर एज ए नाइव इन्वेस्टर, यानी आप कह सकते हैं जो नए नए इन्वेस्टर आए हैं उनको ध्यान में रखते हुए भी कुछ पॉइंट यहाँ चर्चा करेंगे। बहुत लंबा वीडियो करेंगे नहीं दोस्तों। आगे बढ़ने से पहले अगर आप इस चैनल पहली बार आए हैं, प्लीज़ सब्सक्राइब का बटन ज़रूर दबाएं दोस्तों। आप ऐसा करते हैं चैनल की ग्रोथ होती है दोस्तों, बहुत बहुत मोटिवेशन मिलता है। तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। अब चलते हैं स्टॉक प्राइस की तरफ। देखिए यस बैंक लिमिटेड, मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ दोस्तों चार जुलाई की रात को, ठीक है। चार जुलाई की रात को हम वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं। स्टॉक चौबीस रुपए के नीचे क्लोज दिया है, ये एक चीज़ हो गई, ओके। और यानी कल फ्राइडे होगा, कल के दिन जो मूवमेंट आएगी स्टॉक प्राइस में वो हम यहाँ पे नोटिस नहीं कर रहे हैं। तो मैं आप कह सकते हैं कि चौबीस रुपए के नीचे ट्रेड हो रहा है, तब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ। अब देखिए आजकल ना जो बाज़ार का हाल चल रहा है, जिस प्रकार के बाज़ार में लिक्विडिटी है, चाहे चीज़ें पॉजिटिव हो चाहे चीज़ें नेगेटिव हो, दोनों ही चीज़ों का जो असर होता है वो बहुत जल्द होता है। देखिए एक कुछ अच्छे रिजल्ट आए थे स्टॉक ने, आप देखें यहाँ पे जिस प्रकार की रैली दिखाई, वन मिनट, ये देखिए स्टॉक ने जिस प्रकार की रैली दिखाई, ये देख रहे हैं आप ये गैप, और इस पूरे चीज़ को पहुंचने में कितना समय लगा, वन मिनट, ये देखिए ये है आप कह सकते हैं ये, ये एक दिन का है, वन मिनट, ये रहा एक साल का देखते हैं। ये 27 अक्टूबर 2023 यहाँ से लेकर के स्टॉक गया कहाँ पर, 9 फरवरी 2024 में, ठीक है। चार महीने समय में 96% की रिटर्न। और सबसे बड़ा जो ये गैप आया ना, ये देखिए ये कितने समय का आया, ये रहा स्टॉक आपका बाईस रुपये अस्सी पैसे में, और ये देखिए 37% का रिटर्न, वो भी मात्र चार दिन के अंदर अंदर। और उसके बाद आप देखें ये गिरावट आई और अब एक वापस से कंसोलिडेशन फेज चल रहा है, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखिएगा, जब भी इस प्रकार की इतनी जल्दी गैप आते हैं ना, बहुत ज़्यादा रीज़न होता है कि ये इसी तरह नीचे भी आएंगे और फिर एक कंसोलिडेशन का फेज होगा इसके बॉटम के आसपास, ठीक है। तो अभी ये यहाँ के आसपास चल ही रहा है, ठीक है, इन एरियाज में। और ऐसा पॉजिटिव भी होता है, निगेटिव भी होता है। निगेटिव में आपको याद होगा पॉलीकैब की खबर आई, बहुत भयंकर गिरावट हुई, हम सबको पता है आज पॉलीकैब कहाँ पे है, जो वहाँ निवेश किए होंगे। डिक्सन टेक का एक खराब क्वार्टर आया था, मोबाइल के एक्सपोर्ट में कुछ नंबर्स में कमी आई थी, बहुत भयंकर गिरावट हुई। वो निवेशक जो उस गिरावट का फायदा उठाए होंगे, सबको पता होगा आज डिक्सन टेक देख आप कह सकते हैं निवेशक रिग्रेट कर रहे हैं कि हमने उस समय क्यों नहीं लिया। तो यही चीज़ें होती है, बहुत निगेटिव बहुत पॉजिटिव के ऊपर तुरंत हमको रिएक्ट नहीं करना चाहिए, ठीक है। तो ये हुए कुछ स्टॉक प्राइस की बातें। यहाँ से स्टॉक प्राइस को ऊपर जाना, देखिए एक बात याद रखिएगा, इस पूरे एक साल के रनअप में ना एक चीज़ रही है और वो है लिक्विडिटी। जिस तरह से बाजार में लिक्विडिटी मिल रही है, फ्री फ्लो कैश आ रहे हैं, कोई स्टॉक कहाँ जा कर के रुकने वाला है, कहाँ जा कर के तेजी जारी रहेगी, ये कोई नहीं बता सकता। और हर वो आप कह सकते हैं जो भी बातें करता है स्टॉक का, मेरे जैसा कि भाई ये स्टॉक कभी मत खरीदो, मैं कभी भी ये नहीं कहता कि स्टॉक को मत खरीदो। बाजार में की लिक्विडिटी में इतनी ताकत होती है कि वो खराब से खराब स्टॉक को कहाँ ले जा सकता है किसी को भी नहीं पता। तो जब तक लिक्विडिटी है एवरीथिंग इज फाइन. बट अब चर्चा करते हैं कि भाई यहाँ से क्या जो लिक्विडिटी है या जो कंसोलिडेशन है, कुछ ठोस चेंज आया यस बैंक में? पर्सनली मुझसे पूछेंगे बिल्कुल आया है। यस बैंक के सीईओ साहब ने जिस प्रकार से ट्रांसफॉर्मेटिव जर्नी दिखाई है वो अपने आप में फिनोमिनल है। अब उसको पॉइंट दर पॉइंट फटाफट हम देखते हैं। आप देखिए यहाँ पे जो बहुत सारे राइट ऑफ देखने को मिले वो बैलेंस शीट को मजबूत करने को मिले। देखिए अभी भी बैलेंस शीट कोई बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं हो गई, लेकिन हाँ जो एक समय में बर्बादी का मंजर था वो बहुत हद तक रिजॉल्व होता दिखाई दे रहा है। आप देखें यहाँ पे यस बैंक ने 120% जंप दिखाई year on year earning growth में, जिसमें 25% की डिक्लाइन थी प्रोविजंस में, जी हाँ 25% की, जबकि जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट है वो काफ़ी हद तक फ्लैट रहा। यानी अर्निंग ग्रोथ में काफ़ी बड़ा जंप 120 परसेंट, बट ओवरऑल जो आप कहते हैं ऑपरेटिंग प्रॉफिट थी वो लगभग फ्लैटिश रहे। यस बैंक के लिए फ्लैट रेवेन्यू भी बहुत अच्छे हैं। रेवेन्यू आप देखेंगे 17% ग्रोथ दिखाई ईयर ऑन ईयर, लेकिन जो नेट इंटरेस्ट इनकम थी वो मात्र 2% की थी ईयर ऑन ईयर में, जबकि जो नॉन इंटरेस्ट इनकम है उसमें 45% जंप आया है। और वो आप कह सकते हैं ग्राहक जो प्राइवेट बैंक में निवेशित हैं, माफ़ कीजिएगा निवेशित नहीं कहना चाहिए, उनका अकाउंट है, उनको एक बात पता होगी कि वो कितना ज़्यादा चार्जेस पे करते हैं, और ये वही चीज़ है नॉन इंटरेस्ट इनकम। और जो नेट इंटरेस्ट मार्जिन आपको देखने को मिलेगा वो लगभग फ्लैट रहा है 2.4% में। ग्रॉस और नॉट एनपीए जो नॉन परफॉर्मिंग लोन है दोस्तों उसमें 30 बेसिस पॉइंट की गिरावट आई है क्वार्टर क्वार्टर टू 1.7% और 0.6% रिस्पेक्टिवली, ठीक है। तो आपके जो ग्रॉस और नेट एनपीए हैं उसमें कमी आई है। तो देखिए मैं इसीलिए कह रहा हूँ जो ट्रांसफॉर्मेटिव जर्नी है ना वो यूँ ही यहाँ पे नहीं बात की जा रही है, वाकई में बैंक ने मेहनत की है। स्लिपेजेस आप देखेंगे वो 2.5 पे हैं और लेड बाय जो रिटेल और माइक्रो स्मॉल और मीडियम एंटरप्राइज सेगमेंट है वहाँ से बहुत सारे वन ऑफ भी किए गए, डोमिनेटेड दी अर्निंग, ठीक है। यही कारण है कि ओवरऑल थोड़ा सा आपको दबाव देखने को मिला। ओके, अगर हम वे फॉरवर्ड करें, बहुत सारे राइट थे, आईटी राइट ऑफ्स हुए दोस्तों, सिक्योरिटी रिसिप्ट प्रोविजन राइट बैक किए गए 7.9 बिलियन रुपीस की, बट इसके ऊपर भी तो चर्चा करने की जरूरत नहीं है। जो एआरसी सेल किए गई 1.9 बिलियन रुपीस की, और देखें the bank use this benefit to increase provision coverage ratio, ठीक है। ये जो तमाम जो सेल ऑफ किए गए, राइट ऑफ किए गए, ये जो कवरेज रेशियो है उसे फुलफिल करने की कोशिश की गई। आप आरओई देखेंगे तो लगभग 4% पर रही और आरओए ये 0.5% थी फॉर क्वार्टर। ओके, तो ये बहुत ही ज़्यादा क्विक एक एनालिसिस थी ये बताने के लिए कि भाई हाँ जो ट्रांसफॉर्मेटिव जर्नी है वो तो आगे बढ़ी है। अब आगे बढ़ेंगे आप यहाँ पे बिजनेस धीरे धीरे रिकवर कर रहा है। आप देखें यहाँ पे जो बैंक है उसका जो फाइनेंशियल 24 एंड हुआ है एक मिक्स्ड बैग के साथ था। देखिए आप क्वार्टर वन के नंबर आने शुरू होंगे, वो जब कम नंबर आएंगे मैं वो आपके साथ एनालिसिस लेकर के आऊँगा, तो अभी से चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन को ज़रूर दबा दीजिए ताकि जब उसके नंबर्स आएँ तो हम एक साथ डिस्कशन कर सकें। देखिए वापस चलते हैं, एक मिक्स्ड बैग रहे, एसेट क्वालिटी ने इंप्रूवमेंट तो दिखाया और ये नॉन परफॉर्मिंग लोन में भी रेशियो में भी दिख रहा था, और मोस्ट ऑफ जो स्ट्रेस दोस्तों ये पहले के हैं, ठीक है। और कौन से जो डे पर ड्यूज यानी जितने दिन हो गए 3 से नब्बे, नब्बे दिनों के हैं, ठीक है, which is a business as usual outcome. बाकी बिजनेस जिस तरह चलना चाहिए उस तरह चल रहा है। आगे the bank has pulled back a bit of disbursement, बहुत सारे जो डिसबर्समेंट थे उसे वापस लेने गए, स्पेशली जो अनसिक्योर्ड लोन थे। लेकिन जो पोर्टफोलियो है Not showing any differential worrying sign. हाँ, लेकिन जो पोर्टफोलियो है बैंक का वो कोई ऐसा बहुत स्ट्रेसिंग साइन नहीं दिखा रहा है। मैं इसीलिए कहता हूँ येस बैंक में सब कुछ बहुत अच्छा हो गया है ऐसा नहीं है। स्टॉक प्राइस को देख करके बहुत ओवर एंथुजियास्टिक मत हो जाइए, लेकिन हाँ बहुत कोई वरिंग साइन हो रहा है ऐसा भी नहीं है। आप देखें the weak liability franchise plays through net interest margin, जिसमें आपको डिक्लाइन देखने को मिल रहा है फाइनेंशियल 24 में। क्यों? कॉस्ट ऑफ फंड्स में एक बड़ा जंप आया है भैया। सेविंग्स अकाउंट में इंटरेस्ट भी तो बहुत ज़्यादा देते हैं लोग, ये भी एक रीज़न है, ठीक है। आप देखिए कैपिटल एडिक्वेसी जो कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो लेवल है दोस्तों, may not be familiar to the other private bank, but these ratio are currently comfortable for medium to medium term. और देखिए कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो बहुत सारे बैंकों के लिए कोई बहुत बड़ी बात नहीं होगी, लेकिन येस बैंक का इतिहास देखते हुए आपको इसमें नज़र रखनी है, हर एक क्वार्टर में रखनी है, और मीडियम तक टर्म तक तो ऐसा लग रहा है कि कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली, ठीक है। The bank has given us insight on the drivers of R O improvement, जो रिटर्न ऑन एसेट्स है उसमें इंप्रूवमेंट आपको देखने को मिल रहा है, क्योंकि लोन मिक्स आपका काफ़ी अच्छा इंप्रूव हुआ है, ठीक है। आप आप आएंगे जो लाइबिलिटी प्रोफाइल है वो बढ़ी है और इंप्रूव लोन सोर्सिंग मिक्स, ठीक है। लेकिन we highlighted that these changes take time and investor need to be fairly patent, patient, माफ कीजिएगा, while the bank execute them. ये बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, आपको पेशेंस रखना पड़ेगा। कल को अगर येस बैंक कोई बहुत बड़े स्तरों से गिरता है, आश्चर्य मत कीजिएगा। मुझे अभी जिस प्रकार की लिक्विडिटी, जिस प्रकार की रैली जा रही है, इट्स ओके, ट्रेड ले सकते हैं। हाँ, फ्रेश इन्वेस्टमेंट आप मुझसे कहेंगे, मुझे थोड़ा सा ट्रिकी लगता है इन लेवल्स पे, ठीक है। अब आप देखिए the bank has a tailwind in lower credit cost at the balance sheet looks comfortable. अब एक अच्छी चीज़ ये लगती है मुझे कि अब जो बैलेंस शीट है वो काफ़ी हद तक कंफर्टेबल है, ठीक है। आगे आप बढ़ेंगे, स्टेबल परफॉर्मेंस डिपॉजिट्स में हो रही है, नेट इंटरेस्ट मार्जिन भी एक काफ़ी इंप्रूवमेंट दिखा रहा है। देखिए तेरह परसेंट की इंप्रूवमेंट के बाद ईयर ऑन ईयर बेसिस पे तीन परसेंट क्वार्टर क्वार्टर दिखाया है, जबकि while loan growth was at twelve percent year on year, चार परसेंट क्वार्टर ऑन क्वार्टर, यानी डिपॉजिट में ग्रोथ में थोड़ी कमी है। Deposit growth was led by fourteen percent year on year growth and term deposit, ठीक है, टर्म डिपॉजिट में ज़्यादा बढ़ोतरी देखने को मिल रही है, जबकि कासा डिपॉजिट में बारह परसेंट का ईयर ऑन ईयर ग्रोथ हुआ है, जिसमें तेरह परसेंट यानी करंट अकाउंट में आप देखेंगे तो, अ, तेरह परसेंट जंप है, सेविंग्स अकाउंट में बारह प्रतिशत की जंप है। और ये बहुत याद रखिएगा, सेविंग्स अकाउंट में इंटरेस्ट होता है, करंट अकाउंट में नहीं होता। और जो कंपनियां बैंक्स होते हैं वो कासा को बढ़ाने की कोशिश ज़्यादा करते हैं। और देखिए एज अ कॉन्सिक्वेंस क्या हुआ है, जो कासा रेशियो है ना, ये लगभग फ्लैट रहा है क्वार्टर क्वार्टर ट्वेंटी नाइन परसेंट, ठीक है।
बैंक को अगर अपनी हेल्थ बढ़ानी, मैं जब हेल्थ कहता हूँ अगर लोन अच्छे से देना है तो आपको काशा डिपॉजिट को बढ़ाना पड़ेगा और ये लगभग फ्लैटिश रही है। और पिछले कुछ सालों में यस बैंक ने इम्प्रूव किया है अपना कासा रेशियो का और रिटेल टर्म डिपॉजिट का, although there has been a marginal deterioration past few quarter, लेकिन पिछले कुछ क्वार्टर ऐसा ही ऐसा ऐसा इसलिए दोस्तों बहुत सारे बैंकों से, खास करके small finance, I D F C first bank, उन्होंने भी इस प्रकार की अपॉर्चुनिटी दी है, तो थोड़ा बहुत इस चीज़ में गिरावट ज़रूर आया है। और बीच में तो आपको पता होगा भाई साहब वो क्राइसिस था जिसे कहा जाता है क्या कि भाई भरोसा होना चाहिए, भरोसा ही नहीं था। अब धीरे धीरे भरोसा बढ़ रहा है और मुझे ऐसा लगता है आने वाले सालों में यहाँ पे इंप्रूवमेंट होती दिखाई देगी। Yes Bank has been able to improve liability profile while reducing premium offered on term deposit. अब क्या है, जो एक प्रीमियम दिया जाता था ना उसे धीरे धीरे कम किया जा रहा है और नेट इंटरेस्ट मार्जिन दोस्तों इस बैंक की वो बढ़ी है दस बीस point quarter on quarter to two point five four percent despite ten basis point की quarter on quarter cost of fund. आपकी कॉस्ट ऑफ फंड अभी बढ़ रही है। अब देखिए, मुझे ऐसा लगता है आने वाले समय में अगर जो एक इंटरेस्ट रेट में कमी आती है ना और ये कॉस्ट ऑफ फंड नीचे आते हैं, आने वाले समय में यस बैंक एक इम्प्रूवमेंट आपको ज़रूर दिखाएगा। मेरा बस ये कहना है, मैं यस बैंक में कोई बहुत ज़्यादा निगेटिव नहीं हूँ। हाँ, अगर यस बैंक बाज़ार में बड़ी गिरावट जब होती है, अगर, अगर होती है ना, उस समय अगर आप फ्रेश एंट्री लें इट्स गुड। अगर आपने पुरानी इन्वेस्टमेंट कर रखी है यस बैंक में, बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। थोड़ा सा मैं कहूँगा ये एक रिस्की प्रोफाइल वाला स्टॉक है, रिस्क अगर है तभी रखें, वरना अच्छा प्रॉफिट हो रहा है बुक कर लें। यस बैंक इन लेवल्स में बहुत फ्रेश इन्वेस्टमेंट के लिए मुझे सही नहीं लगती, okay, but for a longer term अगर आप पुराने नंबर्स में रखें, specially between 15 to 18 rupees, it's a great stock, ठीक है। जिस तरह से ट्रांसपोर्टिव जर्नी चल रही है, हाँ हर एक क्वार्टर में इसके नंबर ज़रूर देखें, मैनेजमेंट क्या कह रही है इसको ज़रूर देखें। अभी जो पनघट की डगर है वो बहुत आसान नहीं होने वाली। तो एक छोटी सी एनालिसिस आप लोगों से शेयर करनी थी। वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा। यहाँ तक जुड़े रहे, बहुत बहुत धन्यवाद। ये शुरू है। जय हिंद दोस्तों।